नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दर्शकों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए अति आवश्यक और महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को सुन रहे हैं तो आपके मन में भी अमीर बनने की अभिलाषा बहुत ज़्यादा होगी। आप भी अपने जीवन में अमीर बनना चाहते होंगे, परंतु आपका जो भाग्य है, आपका जो समय है, वो आपका साथ ज़्यादा नहीं दे पा रहा होगा। आप मेहनत बहुत ज़्यादा करते होंगे, परिश्रम बहुत ज़्यादा करते होंगे, परंतु मेहनत परिश्रम करने के बावजूद आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ ज़्यादा नहीं देता होगा। आप भी जो अमीर बनने का सपना है उसको कहीं ना कहीं दबा देते होंगे, तो आपको चिंता नहीं करना है। आज का जो वीडियो है वो आपको हजारपति, लाखपति, करोड़पति नहीं, अरबपति बनाने वाला है। वीडियो के माध्यम से जो उपाय बताया गया है उस उपाय को अगर सही तरीके से आप आजमाते हैं तो आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ अवश्य देगा और आजीवन आपको परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। आपके पास में पैसे बहुत ज़्यादा मात्रा में रहने वाले हैं। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनिएगा, परंतु उससे पहले क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक कर देना है, Yt Mishra को आपको सब्सक्राइब कर देना है और उसके बाद वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। फिर वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, पहला उपाय है कि आपको प्रत्येक दिन सूर्य उदय के समय उठ जाना है। सूर्य उदय के समय आपको उठने के बाद स्नान ध्यान करना है, फटाफट फ्रेश हो जाना है और भगवान सूर्य को आपको तांबे के पात्र से अर्घ देना है और अर्घ देते वक्त आपको आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना है। अगर आप ये करते हैं तो यह उपाय आपको बहुत ज़्यादा अमीर बनाएगा। इस उपाय को आजमाने से आपका भाग्य, आपका समय आपका साथ देगा और आजीवन आपको परेशानी का सामना बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा। अगर किसी भी कारण से आप यह उपाय नहीं कर पाते हैं तो दूसरा उपाय है, आप उसको सुनिएगा। आपको प्रत्येक मंगलवार और शनिवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करना है। सुंदरकांड के अलावा आपको हनुमान चालीसा और बजरंग बान इसका पाठ भी हर एक मंगलवार और हर एक शनिवार को करना है और भगवान बजरंगबली हनुमान जी की आपको पूजा करनी है। अगर आप ये करते हैं तो आपकी उन्नति बहुत ज़्यादा होगी और आजीवन आपको पैसों की परेशानी का सामना बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा। आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ देगा और आप बहुत ज़्यादा अमीर बनने वाले हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस दो उपाय को आजमाने के बाद आपके जीवन में पैसों की परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। अगर आपके मन में कोई प्रश्न, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी।
वैसे मैं उम्मीद करता हूँ अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय महादेव।